मुँह में पानी आ गया। भरता रेसिपी।
अगर यहाँ खाओगी तो ना
हेलो गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। preetidiaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी शाम के सात बज अभी हम लोग पिज्ज़ा खाने के लिए आए हैं। आज रात का डिनर भी हम लोग बाहर ही करेंगे। टप्पू पार्क आया, उसके बाद फिर वो बोला कि पिज्ज़ा खाएँगे, तो हम लोग आए हैं यहाँ पिज्ज़ा खाने के लिए। आज संडे है, संडे को हम लोग शाम में टप्पू को घुमाने ले जाते हैं पार्क या कहीं भी। और कुछ
कहाँ आए हो टप्पू?
पिज्जा खाने होटल।
क्या खाओगे टप्पू तुम?
पिज्जा।
हम लोग वहाँ पिज्ज़ा खा ही रहे थे। मेरे एक रिलेटिव का फ़ोन आ गया कि वो मेरे घर आ रहे हैं और पहुँचने ही वाले हैं, तो हम लोग डिनर का प्लान कैंसिल कर दिए और वहाँ से खाना लेकर हम लोग वापस घर जा रहे हैं। जा रहे हैं। रास्ते में मैं यहाँ सब्जी ले लूँगी। संडे को मैं जब भी बाहर निकलती हूँ तो पूरे हफ्ते का सब्जी, फ्रूट जो भी हो मैं एक ही हफ्ते का एक बार में ही ले लेती हूँ कि अभी ऐसा माहौल है कि हम लोग बार बार बाहर नहीं निकल सकते, सेफ से रहना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैं सब्जी लेकर आई हूँ और खा खाना भी लेकर आई हूँ। मेरे वो रिलेटिव आ चुके हैं, हम लोग पहुँचे हैं और वो भी आ गए। फिर मैंने उनके लिए चाय बनाया और यहाँ अब मैं सब्जी सबको साफ करके धो दूँगी, उसके बाद फ्रिज में रखूँगी। अभी मैं दूध उबाल रही हूँ, टप्पू को मैं दूध दे दूँगी क्योंकि वहाँ सिर्फ वो पिज्ज़ा खाया था और जो खाना हम लोग वहाँ से लेकर आए हैं वो नहीं खाता है, बिल्कुल भी नहीं पसंद है उसको बाहर का खाना इस तरह से मसाले वाला। या हम लोग तो कभी-कभी खा लेते हैं, हमेशा नहीं, संडे को हमेशा ऐसा नहीं होता है कि बाहर से ही आता है। आ, कभी महीने में, दो महीने में ऐसा होता है, आता है। तो देखिए इसका पैकिंग कितना ही अच्छा है। फर्स्ट टाइम मैंने उस रेस्टोरेंट से लिया है और मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। ये इसका पैकिंग भी बहुत ही अच्छा था। तो अभी उन लोगों के लिए मैं खाना बनाऊंगी रोटी, क्योंकि ये ये तो वो खा लेंगे लेकिन रोटी घर में ही बनाना पड़ेगा, इसीलिए मैं अब रोटी बनाने का तैयारी करूँगी। आटा थोड़ा सा फ्रिज में रखा हुआ है, गूंदा हुआ है, दिन का ही है, तो मैं बस उसी का रोटी बना दूँगी। बस एक ही आदमी है तो हो ही जाएगा इसमें। टप्पू के लिए भी मैं इसी से दो रोटी दे दूँगी। यहाँ मेरी रोटी बन गई है और मैं अपने जो रिलेटिव आए हुए हैं उनको पहले खाना दे दूँगी, वो खा लेंगे, उसके बाद हम और जीत बाद में खाएँगे। टप्पू सो गया है, उसको मैंने दूध दूध दे दिया था तो वो दूध पीकर ही सो गया है। आप सबको गुड मॉर्निंग। सुबह के साढ़े छः बज रहे हैं। ये रात जो मैंने कल जो मैंने कपड़े धोए थे बस वही है। मैं बालकनी में ही कपड़ा सुखाती हूँ, मैं छत पर नहीं डालती हूँ। बस जब ज़्यादा रहते हैं तब डालती हूँ। तो रात कल बहुत बारिश हुई थी तो कपड़े नहीं सूखे थे, तो मैंने उन्हें रात भर बा, बाहर बालकनी में ही छोड़ दिया सूखने के लिए। यहाँ मैं पनीर बनाने के लिए दूध में नींबू का रस डालकर पनीर बनाऊंगी। इसका बाहर से भी लाती हूँ, कभी होता है कि घर में बनाकर खुद से अच्छा लगता है, वो ज़्यादा टेस्टी होता है, तो मैं ज़्यादा करती हूँ कि घर में ही बना लेती हूँ। तो अभी मैं इसका पनीर बनाकर रख दूँगी, आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। आप लोग ज़रूर देखिएगा कि मैं कैसे पनीर, देखिए कितना अच्छा हो गया है, एकदम पानी और दूध अलग हो गया है। बिल्कुल अच्छे से पनीर मैं बनाऊँगी। यहाँ टप्पू स्कूल जा रहा है तो उसके लिए मैं लंच बना रही हूँ। खाना वो खा चुका है, केला दूध मैंने उसे दे दिया था। अभी मैं बैगन का भरता बना रही हूँ। बहुत सिंपल बनाऊँगी लेकिन बहुत टेस्टी होता है। आप लोग भी एक बार ट्राई कीजिएगा, अच्छा लगता है। स्कूल कुछ दिन पहले ही खुला है, वो भी दो चार दिन से स्कूल जा रहा है। जब बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो सब काम एकदम टाइम पर हो जाता है और बच्चे को भी अच्छा लगता है। वो घर में अकेला रहता था तो उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, या तो फ़ोन, टीवी, पढ़ाई, बस इतना। बाहर तो अभी निकलना हो नहीं पाता है, निकल नहीं सकते हैं कि पता नहीं कब क्या हो जाए, इस तरह का डर मन में बैठ चुका है। तो जब वो स्कूल जाने लगा है तो थोड़ा सा सब कुछ ठीक हो गया है। वो भी अपना टाइम से आता है और बोर भी नहीं होता। ऐसे हमेशा बोलता रहता था कि मैं बाहर जाऊंगा खेलने, बाहर जाऊंगा, और मुझे उसके साथ खेलना पड़ता था, कभी छत पर जाकर, कभी नीचे। तो हम लोग जब एक एज हो जाता है तो हमेशा नहीं खेल पाते हैं, बच्चे का कुछ अलग बात होता है, लेकिन वो ये चीज़ नहीं समझता था। उसको हमेशा लगता था कि मम्मा क्यों नहीं खेल रही है मेरे साथ। तो अब जब स्कूल जाने लगा है तो इस तरह का कोई शिकायत नहीं है। तो मेरा बैगन का भरता रेडी हो गया है। यहाँ मैं उसके लंच में डाल रही हूँ।
बैगन का भरता मैं इसी तरह से रोटी, पूरी यही सब देती हूँ क्योंकि वो दो बजे आता है तो मैं चाहती हूँ कि वो ऐसा खाना ले जाए कि उसका पेट भी भरे और हेल्दी भी हो। तो अभी टाइम हो गया है, मैं जा रही हूँ टप्पू को लाने और देखिए टप्पू स्कूल से आ रहा है। आज का ब्लॉग आप लोग को पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इसे फुल फुल वॉच कीजिए। मैं आगे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज लाऊंगी। जो मेरे वीडियो देख रहे हैं उनको धन्यवाद।